हेलो गाइस तो हम लोग आ चुके हैं अपनी नई वीडियो लेखे और आप खास तर कि इस वीडियो को मिस्स मत कीजिएगा क्योंकि इसमें हम लोगों ने आपको दिखाया है लाइफ प्रूफ अपना यूसी गिववे विनर को देते हुए सो आप आगे आगे देखते हैं क्या होता है हम इस बार उत्रहें हैं मिल्टा और अभी लूट ढूंड रहे हैं फिर लूट जैसे ही मेरे को मिल जाती है हमारे एक टीमेट के पास बंदा आता है कि में कॉल देता है कि चल्दी आव अ कि मुझे बंदा दिख जाता है बट मेरे टीमेट पे वह फायर करता है और मेरे टीमेट उसे नॉक कर देता है और लास्ट में मैं फिनिश और फिर तभी हम लोग यहां पर लूट रहे होते हैं फिर देखिए क्या होता है हमारे साथ यह देखिए हम पे एक बंदा इतना टिट्टी स्प्रे करता है जिससे ना मेरा कुछ बिगड़ता है और ना मेरे टीमेट का फिर हम लोग पुछ करने की तैयारी करते हैं और तभी मुझे बंदा दिख जाता है मैं सोचता हूं एक सस्ती नेड डाल दूँ बट उससे पहले ही मेरा टीम मेट डाल चुका होता है और उसने इस बंदे को नौक भी कर दिया एकदम उपी नेड हमारे बिल्कुल सामने एक फ्लेयर थी बट हम लोग जाते नहीं उस पर अभी देखिए इस बंदे को कैसे भरत जाता है और फिर हम लोग यहां से निकल जाते हैं थोड़ा लूट के मेरे टीमेट कहता है मेरे को गाड़ी लाने के लिए 50 गाड़ी मेरे पास में रहती है और मैं चला जाता हूं उनके पास और पहुंचने के बाद देखता हूं कि यह लग तो बगी से जा रहे हैं मेहनत बरबात बट कोई बात नहीं हम आगे जाएंगे उनके पीछे जाएंगे और यह देखिए मुझे एक बाट दिखता है मैं उससे गाड़ी से मारता हूं और क्या होता है यह पब जी वालों का म मैं जब तक ना उत्रू तब तक इन्होंने मेरे को डैमेज देना बन नहीं किया वैसे मैं उतर के लूट लेता हूं जिसको नौक किया था मैंने फिर हम सोचते हैं कि अब कहा जाएं तो अब ही बैट के मैं हील कर रहा होता हूं तब ही मेरा टीमेट कहता है कि चलो गाड़ी में बैठो निकलता है बट मुझे यह समझ नहीं है कि टीमेट के बैठने पर गाड़ी ग्लिच क्यों नहीं हुई जैसा कि हम लोग वीडियो के स्टार्टिंग में कहा रहे थें कि आपको हम दिखाने वाले हैं लाइफ प्रूफ हमने जो यूसी गिवववेग किया है तो आप यह देखिए यह पूरा ट्रांसफर हमने आप लोग को दिखा दिया आप देखते रही है और स्टार्टिंग में उस प्लेयर की आईडी भी थी आप चाहें तो चेक कर सकते हैं कि उस प्लेयर का नाम क्या था और इस बार का यूसी गिवववेगा विनेर है विकास गुपता कि देखते जाए हमारा पेमेंट हो गया सक्सेस्फुल और हमारे विनर को मिल चुका है यूसी अपना विनर भी खुश हम भी खुश अब हम वहाँ से गाड़ी लेके निकल जाता है रस्ते में गाड़ी चेंज कर लेते हैं क्योंकि गाड़ी डैमेज थी और गाइज अब देखिए यह सीना आप जुरूर मिस्मत कीजिएगा क्योंकि यहाँ पर बहुत ही कमाल का चीज होने वाला है जो कि इसाएद आप सभी में से आज तक ना किसे ने सोचा होगा ना किया होगा वह देखिए सामने से गाड़ी आ रहा है हम बोट में उठें और उनके बंदों को कर दिया नौक एंड फिनिश बसे पानी में तो नौक होते नहीं है डायरेक्ट फिनिश सब्सक्राइब अभी तो यह दो थें बट आप चाहें तो इस ट्रिक को यूज करते हुए एक स्क्वाड अकेले भी मार सकते हैं और यही थी आज की हमारी 200 लेवल हाईक्यू केम्पिंग जो कि रैंग पुशर्स के लिए बहुत ही काम आईगी गाइस अब हम निकल जाते हैं यहां से सोचते हैं निकलने की पट्ट कि थोड़ा लूप लूँ फिर निकलते हैं कि यहां से हम निकल जाते हैं सीधे मिल्टा की तरफ कि स्वारी मिल्टरी बेस की तरफ कि तभी हमारे सामने से गाड़ी गुजरती है और हमारे टीमेट कहते हैं कि चलो उन पर पुश करें तो गाइस आप लोग देखते जाए उसे कैसे मारते हैं बंदा इसी घर पे रहता है यह सामने वाले कंपाउंड में मैं काने इंट निकालता हूं चेक करने के लिए कि बंदा कहा है और उससे पहले हमारे एक टीम मिट नहीं उसे मार दिया और वह बंदा था अकेला केला सायद उसके पूरी स्कॉर्ड मर गए थी अब हम अपने मंजल की तरफ बढ़ते हुए मिल्टरी बेस कि यहां से मैं चेक करता हूँ अपनी टेक्स के साथ कि कोई है तो नहीं तावर बढ़ना बहुत से बंदे टावर पर केम्पिंग करते रहते हैं कहीं के भी बंदे मार देते हैं तो हम लोगोंने एक कवर लेखे यहीं पर रुक के चेक कर रहा है तो गाइस तभी जो आखरी स्कॉर्ट थी वो देखिए यहां पहुंच चुकी है देखते चाहिए वो देखिए मेरे एक टीम मेट ने एक बंदे को नॉप भी कर दिया और मैं सोचता हूं इसे मारू बट उसे भी मेरे दूसरे टीम मेट ने किल कर दिया और लास्ट में मैंने हैट शॉट देखी दिया तो गाइस थाम कर दो दूसरे चाहिए